हेलो दोस्तों, आज हम lauki ki sabji बनाएँगे, वो भी चने दाल के साथ। जैसे कि आप देख सकते हैं, आज हमने lauki ki sabji बनाई है। तो चलिए जानते हैं कि मैंने इसे आज कैसे बनाया है। चलिए आगे चलते हैं। सबसे पहले कढ़ाई में तेल डाल देंगे। तेल गरम हो जाएगा तो उसमें प्याज और करी लीव्स डाल देंगे। करी लीव्स ऑप्शनल है। जब प्याज भूरे कलर का हो जाएगा तब इसमें हम लोग अदरक, लहसुन और मिर्च का पेस्ट डाल देंगे। अगर आप हरा मिर्च नहीं खाते हैं तो इसे स्किप करिए। जब हमारे अदरक लहसुन का पेस्ट पक जाएगा तो उसके बाद हम अपनी सब्जियों को डाल लेंगे। यहाँ मैंने डाल लिया lauki और आलू की सब्जी को। इन्हें अच्छे से मिला लें। इन्हें मिला लेने के बाद हम इसमें हल्दी डाल देंगे। आधा चम्मच हल्दी डाल लें और इन सबको अच्छे से मिला लें। इन्हें मिला लेने के बाद इसमें हम नमक ऐड कर लेंगे। नमक स्वाद अनुसार डाल दें ताकि ये जल्द से जल्द गलने लग जाए और ये इनका पकना शुरू हो जाएगा। इसके बाद अब हम कलौंजी डाल लेंगे। कलौंजी को तेल में हल्का फ्राई कर लें और उसके बाद इसे मिला लें। आप चाहे तो कलौंजी को पहले ही डाल लें। इसके बाद हम अपने चने दाल को डाल लेंगे। चने दाल को मैंने दो घंटा पहले ही भिंगा के रख लिया था और उसे अच्छे से धो लिया था। उसके बाद अब हम इसमें यहाँ डाल रहे हैं चने दाल को। चने दाल को डाल लें और इसे भी सबके साथ मिला लें। मिला लेने के बाद जब सब्जियों का पानी हल्का सूख जाएगा तब हम उसमें अपने सूखे मसाले डालेंगे। या मैंने एक चम्मच जीरा डाल दिया। जीरा डालने के बाद इसमें धनिया पाउडर डाल दिया और इन सबको अच्छे से मिला लिया। मिला लेने के बाद हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, या आप स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर डाल लें और इन सबको अच्छे से मिला लें और सभी मसालों को पकने तक चलाते रहें। और अगर मसाले नीचे चिपकने लगे तो आप इसमें हल्का पानी ऐड करके इन्हें पका सकते हैं। धीरे धीरे मसाले पक रहे हैं। जब मसाले पक जाएँगे तब हम इसमें कटे हुए टमाटर ऐड कर लेंगे।
हमारे मसाले पक गए हैं। अब हम इसमें टमाटर डाल देते हैं। यहाँ मैंने छोटे-छोटे साइज़ के टमाटर काट के डाले हैं, जो कि मैंने चार काटे हैं। तो उस हिसाब से आप दो बड़े टमाटर काट के डाल सकते हैं। टमाटर को यहाँ जब टमाटर गल जाए तब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तब तक इसे चलाते रहेंगे। टमाटर यहाँ गल चुका है। अब हम इसमें यहाँ पानी डाल देंगे। पानी गर्म होना चाहिए ताकि ये जल्द से जल्द उबलने लग जाएगा। यहाँ मैंने एक गिलास पानी डाल लिया। अब हम इसे अच्छे से घुमा लें। उसके बाद ये पकने के लिए इसे छोड़ दें। इसे ढककर पका लें। हमारी सब्ज़ी बनके रेडी हो गई है। अब हम इसे प्लेट पे निकाल लेते हैं और सर्व कर देते हैं। lauki और chana dal ki sabji बनके रेडी हो गई है। आप भी ऐसे ही बनाइए और खाइए। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मुझे सब्सक्राइब ज़रूर करिए और मेरी ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए मेरे साथ बने रहें। Thank you.